hi friends, मैं pinki, मैं आप सबको स्वागत करती हूँ मेरा चैनल में। तो आज मैं review करने वाली हूँ stayfree scure nights का, जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है मार्केट में। ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों में मिल जाती है। तो friends, review करने से पहले मैं बोलना चाहती हूँ, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए friends. मेरा चैनल में वुमेन रिलेटेड सारा टॉपिक आता है, आप लोग देख सकते हो। और ये <clears throat> आज का जो टॉपिक है stayfree scure nights का, तो आप ये आ, मेरा video शुरू से लेके लास्ट तक देखिए, क्योंकि इसमें ऐसा ऐसा पॉइंट मैं बोलूँगी जो आपको ये pad ख़रीदना चाहिए कि नहीं चाहिए, आम ज़िंदगी में ये pad कितना काम करता है, मेरा review में मैं बोलने वाली हूँ, ठीक है। मेरा जो review है वो जेन्युइन मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो friends चलिए देखते हैं पैकेजिंग में क्या क्या लिखा हुआ है। तो पैकेजिंग में देखिए friends, इसमें तो friends आप देख सकते हो इसमें pad का साइज़ दिया हुआ है दो सौ तीस एम एम का, दो सौ चौहत्तर एम एम का और तीन सौ बीस एम एम का। तो ये pad तीन सौ बीस एम एम का है। ये, ये इसका बीस pad इसमें मिलता है। इसका प्राइस है एक सौ पैंतालीस रुपया। आप छोटा वाला pad आप यूज़ कर सकते हो टेस्ट के लिए, ये मिलता है पैंतालीस रुपये में छः pad. काफ़ी मतलब नॉर्मल अफोर्डेबल है, आप ले सकते हो, ठीक है, इसका हैवी फ्लो के लिए। तो यहाँ पे क्लेम किया हुआ है क्या क्या, तो हम लोग देख सकते हैं ये तीन सौ बीस एम एम का लॉन्गर है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आ, क्या क्या क्लेम किया है। टू एक्स बेटर कवरेज देता है, कॉटनी सॉफ्ट कवर है इसका, ऑर्डर को कंट्रोल करता है, लीक लॉक टेक्नोलॉजी है इसमें, ठीक है, जो इसका जो ब्लड को क्विकली एब्जॉर्ब कर लेता है ये, ठीक है। ये इसका इसमें पूरा इसका डिटेल्स दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं इसका review. छोटा पैकेट, बड़ा पैकेट मैं ओपन नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी ओपन किया हुआ ही है, मैं यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए friends, ये pad ये इस तरह करके पैकेजिंग में आता है। आप देख सकते हो friends, अलग-अलग पर्पल कलर का पैकेजिंग में आता है, बहुत ही क्यूट लगता है इस तरह। तो <clears throat> तो ये देखिए इस तरह करके पैकेजिंग आता है। तो ये हाइजीनिक रहने का चांस है, इसमें कोई कीड़ा मकोड़ा घुस नहीं सकता, तो pad सेफ रहता है और हम लोग का जो, हम लोग के लिए बहुत ही सेफ्टी है। तो <clears throat> ये बात मुझे बहुत पसंद है। तो friends ये एक्चुअली लॉक था, मैं जस्ट खोली थी। तो <clears throat> देखिए friends, pad एक सौ बीस एम एम का है, काफ़ी लॉन्ग है, देख सकते हो आप friends. ये काफ़ी थिक pad, थिक pad है ये, आप देख सकते हो काफ़ी थिकर है ये।
इसका एकदम इसका टॉप सीट है कॉटन टॉप सीट, जो काफ़ी सॉफ्ट टॉप सीट है। आपको कोई रैशेस, कोई इचिंग या कोई भी और जो प्रॉब्लम होता है वो नहीं होगा इसमें। और अब <clears throat> इसका स्टिकीनेस देखते हैं, ये अल, ये अलग से पेपर दिया हुआ है, ये डिस्पोजल पेपर है। जब pad आपका यूज़ हो जाएगा तब इस पैकेट में रैप करके आप अलग से फेंक सकते हो। और इसका देखते हैं स्टिकीनेस कैसा है। स्टिकीनेस ठीक ठाक है, ठीक है फ्रेंड्स, आराम से पैंटी में चिपक जाएगा। और देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे बड़ा सा लीक लॉक चैलेंज दिया हुआ है जो ब्लड को क्विकली एब्जॉर्ब कर लेता है और चैलेंजिंग में, और ऊपर ब्लड को ऊपर नहीं आने देता है, एकदम ब्लड नीचे तक चल जाता है। और pad पूरा कॉटनी है, इसमें कोई जेल टेक्नोलॉजी नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। और ये काफ़ी लॉन्गर, काफ़ी थिकर pad है, जो नाइट्स में आराम से हम लोग बारह घंटा आराम से यूज़ कर सकते हैं। और हम लोग ये हेवी फ्लो के टाइम में मोटा मोटी छः से सात आठ घंटा आराम से, छः घंटा आराम से हेवी फ्लो में ये काम करती है। नॉर्मल और मीडियम फ्लो में ये दस से बारह घंटा आराम से चल जाती है। आ, लेकिन एक बात फ्रेंड्स, दस से बारह घंटा pad यूज़ करना नहीं चाहिए, क्योंकि ये हम लोग का मतलब हेल्थ के लिए ख़राब है। मोटा मोटी आप पाँच से छः घंटा ये pad यूज़ करो, ठीक है। आराम से ये हेवी हेवी फ्लो के लिए आराम से यूज़ हो जाता है। तो फ्रेंड्स <clears throat> और ये लीकेज को, लीकेज नहीं होता है, जो ब्लड गिरता है लीकेज नहीं होता है, क्योंकि इसमें प्लास्टिक प्लास्टिक का बैक टॉप सीट है। और ये यहाँ पे देखिए विंग पतला सा कॉटनी ये है, जो मतलब पतला सा कवर है, जिसमें आपको लीकेज, पैंटी में लीकेज या कोई भी कपड़ा में लीकेज का प्रॉब्लम नहीं होता है। और ये <clears throat> ओडर को कंट्रोल करता है, जो इसका टाइम में जो होता है, पीरियड्स का टाइम में जो ओडर स्मेल देता है, वो स्मेल ये कंट्रोल कर देता है और मतलब ऑल टाइम आपको फ्रेश फील देता है। ये सच्ची में बात है, ये आ, मेरा यूज़ किया हुआ पर्सनल मेरा ये, मतलब review है ये, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ। और ब्लड को ये क्विकली एब्जॉर्ब कर लेता है, और इसका कारण ये जब <clears throat> पैंट मतलब ये जब ये करेंगे तो भीगा भीगा नहीं लगता है, नीचे में ब्लड चल जाता है और ब्लड जल्दी से स्प्रेड भी कर लेता है। इस pad में मतलब है एक टेक्नोलॉजी, पता नहीं लीक लॉक चैनलिंग है, इसलिए ब्लड जल्दी से स्प्रेड हो जाता है, जो हम लोग का एक जगह में स्टक नहीं रहता है। और एक बात है, ये एक जगह में स्टक नहीं रहता है और और हाँ ये pad स्टेन छोड़ता है। ये ब्लड को यहाँ पे आप देख सकते हो, ये प्लास्टिक कवरेज, प्लास्टिक जो टॉप सीट रहता है वो ब्लड स्टेन नहीं दिखता है, लेकिन ये कॉटन टॉप सीट है, ये ब्लड स्टेन दिखता है इसका। तो देखिए friends, इसका पीछे में बैक थोड़ा वाइड है तो आप देख सकते हो, और सामने में ट्वेंटी परसेंट इसका वाइडर है और सामने में थोड़ा छोटा है। तो ये बहुत ही अच्छा है पीरियड्स का टाइम है, हेवी फ्लो का टाइम है, जो <clears throat> हम लोग का एक्स्ट्रा सपोर्ट देता है और <clears throat> leakage का कोई टेंशन नहीं देता है। और मेरा हिसाब से, मेरा ओपिनियन है ये pad best for heavy flow. आप हेवी फ्लो के लिए आराम से ये यूज़ कर सकते हो, ख़रीद सकते हो, उतना दाम भी नहीं है, आ, आप अफोर्ड कर सकते हो। पैंतालीस रुपया में छः pad आ जाता है, आराम से ये आप ख़रीद सकते हो। Best best pad in India ये मुझे लगा है, best pad है ये, आप आराम से ये ख़रीद सकते हो friends और यूज़ कर सकते हो। तो आज का review मेरा कैसा लगा तो आप लोग बोल सकते हो कमेंट करके। आप लोग यूज़ करके कैसा लगा ये pad आप बोल सकते हो, मेरे साथ शेयर कर सकते हो कमेंट्स में। तो video अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, video अगर बुरा लगा तो डिसलाइक कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और कमेंट भी कर दीजिएगा friends, और sascribe कर लीजिएगा, ठीक है friends. तो thank you friends, आज के लिए इतना ही।